Hello everyone, welcome to my new video. कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। सो, अभी जिनके भी रिजल्ट्स आने थे रिजल्ट आ चुके हैं, जिनकी सिलेक्शन होनी थी हो चुकी है। अब जिनकी सिलेक्शन नहीं हुई है उनको डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। आप फिर से preparation स्टार्ट करो, क्योंकि अगर आप सोचो कि मैंने इतना टाइम लगाया है preparation में तो उस टाइम को कोई भी काउंट नहीं करेगा जब तक आपकी preparation नहीं होगी।
जब तक आपकी सिलेक्शन नहीं होगी।
अगर आप सोचो कि आपने दो साल लगाए हैं, अगर आप किसी को भी बताओगे कि मैंने दो साल preparation में लगाए हैं, तो बाद में वो लोग भी यही पूछेंगे कि रिजल्ट क्या निकला है, क्या आपकी सिलेक्शन हुई है या नहीं हुई है। तो इन दो सालों को कोई भी काउंट नहीं करेगा जब तक आपकी सिलेक्शन नहीं होगी, क्योंकि एंड में सभी रिजल्ट मांगते हैं, ना कि ये कि आपको preparation में कितना टाइम लगा है। सो आप फिर से एक बार preparation स्टार्ट करो ये सोच के कि 2023 में आपको सिलेक्शन लेनी ही लेनी है। जो आपने गलतियां पहले करी हैं वो गलतियां आपको फिर से रिपीट नहीं करनी है। आपको पता है कि लास्ट टाइम आपकी क्या-क्या कमी रही है, आपने कहाँ-कहाँ क्या-क्या गलती करी है, सो उन चीजों पे वर्क करो। तो जब आप एक बार ठान लोगे कि जॉब लेनी ही है, सिलेक्शन लेनी है, तो आपको इस चीज से कोई भी नहीं रोक सकता। बस इसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। जितनी मेहनत पहले करी है अब आपको उससे भी ज्यादा करनी है। बस लास्ट में एक ही लाइन आनी चाहिए कि फाइनली मेरा सिलेक्शन हो गया है, मुझे जॉब मिल गई है। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि क्या आपको timetable बनाना चाहिए या फिर to do list. ये timetable बनाने का कोई भी फायदा नहीं है, क्योंकि timetable में एक एग्जैक्ट टाइम लिखा होता है कि साढ़े नौ बजे या फिर दस बजे आपको ये वाली क्लास लगवानी है, है उसके बाद ग्यारह बजे आपको ये क्लास लगवानी है। तो इस तरीके से जब आप टाइम लिखते हो तो हर दिन सेम नहीं होता है। मान लो आज आपने नौ बजे वाली क्लास लगवा ली है, कल भी लगवा ली है, परसों आपके पास टाइम नहीं था या कोई भी इश्यू आ गया। मान लो जिस क्लास के लिए आप आधा घंटा लेट हो, अगर आप उसको स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आगे आपने जितने भी सब्जेक्ट डिवाइड करे होते हैं सभी पे इम्पैक्ट पड़ता है, तो सभी का टाइम क्या है आगे पीछे हो जाता है। सो इसलिए मैं यही रेकमेंड करूंगी कि timetable मत बनाओ, ना ही मैंने कभी timetable फॉलो करा है, क्योंकि एग्जैक्ट टाइम फॉलो करना मुश्किल है। इसके अलावा आप to do list बना सकते हो, उसमें मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग में डिवाइड करके लिख सकते हो कि आपको मॉर्निंग में क्या-क्या करना है, आफ्टरनून में क्या-क्या करना है। इस तरीके से आप लिख सकते हो कि मुझे ये ये टॉपिक या फिर इस इस सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है, ना कि इसमें टाइम पीरियड होगा। इसमें अगर आपको एक घंटा एक्स्ट्रा भी लग गया या आधा घंटा एक्स्ट्रा भी लग गया तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें आपने एग्जैक्ट टाइम नहीं लिखा है। इसमें बस आपने खुद को हिंट दे रखा है कि सुबह के टाइम तक ये सब कंप्लीट करना है और दोपहर तक आपको ये सब कंप्लीट करना है। सो अब बात करते हैं कि आपको to do list कैसे बनानी है।
सो बात करते हैं to do list की। या तो आप इस तरीके से लिख सकते हो मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, इस तरीके से डिवाइड कर सकते हो, या फिर आप ऐसे टाइम लिख सकते हो। आप सोचोगे कि अभी तो मैंने टाइम के लिए मना करा और अभी मैं टाइम लिखने के लिए बोल रही हूँ, तो मैंने उस टाइम को लिखने के लिए मना करा है। जैसे आप इस टॉपिक को टाइम दो तो इसे एग्जैक्ट लिख लो six to seven A M, तो ये गलत होगा। मान लो कि नेक्स्ट डे आप छः बजे नहीं उठ पा रहे हो, पाँच दस मिनट लेट हो गए, तो जो भी आपने timetable बनाया हो तो वो सारे का सारा timetable पूरे दिन एडजस्ट नहीं हो पाएगा। सो इसीलिए बोल रही हूँ कि एक हिंट के लिए वैसे टाइम लिख लो कि अगर आप छः बजे उठ रहे हो तो आपको दस बजे तक ये ये टॉपिक करने हैं। कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत टाइम आगे पीछे भी हो गया तो कोई इशू नहीं है, बट एटलीस्ट आपको हिंट तो मिले कि आपको इतने टॉपिक इतने टाइम में कंप्लीट करने हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि आपको इन तीन टॉपिक्स के लिए पूरे का पूरा दिन लगाना है। ये टाइम सिर्फ एक हिंट के लिए है ताकि आपके माइंड में रहे कि आपको इतने टाइम तक ये चीज़ें कंप्लीट करनी है। अब ऐसा नहीं है कि आपको एग्जैक्ट दस बजे तक ही ये टॉपिक कंप्लीट करने हैं। अब ऐसे मैं मोस्टली सिक्स ए एम से स्टार्ट करती थी। अब ज़रूरी नहीं है कि हर दिन मैं सिक्स ए एम से स्टार्ट करती थी, कभी कभी छः बजे से पहले उठ गई तब स्टार्ट कर लूँगी और कभी पाँच दस मिनट लेट हो गई तो उसके बाद स्टार्ट कर लेती थी। ऐसा कोई इशू नहीं था कि ये फिक्स टाइम था, बस इतना था कि इस टाइम से मुझे हिंट मिल जाता था ये चीज़ें मुझे इतने टाइम में कवर करनी है। सो सबसे पहले मैं Current affairs और एडिटोरियल इन दोनों चीज़ों को रिवाइज करती थी। मैंने इंग्लिश की स्ट्रेटजी वीडियो में भी आपको बताया था कि इंग्लिश का मैंने ऑफलाइन न्यूज़पेपर लगवाया हुआ था, तो इसलिए मैं उस न्यूज़पेपर को फिर से रिवाइज करती थी। मैं सिर्फ एडिटोरियल को रिवाइज करती थी और इसके साथ ही Current affairs को, जो Current affairs मैं पिछले दिन पढ़ती थी उसकी पीडीएफ मैं अगले दिन रिवाइज कर लेती थी। उसके बाद मैं आशीष गौतम सर की Current affairs की अड्डा पे क्लास लगवाती थी। सात से आठ बजे तक क्लास होती थी और कभी कभी क्लास दस पंद्रह मिनट पहले खत्म हो जाती थी और कभी कभी दस पंद्रह मिनट ज़्यादा भी लग जाते, तो ऐसा नहीं था, फिक्स टाइम होता था। उसके बाद मैं परफेक्शन की क्लास लगवाती थी। परफेक्शन की क्लास मैं लाइव नहीं लगवा पाती थी, मीन्स जिस टाइम मैम क्लास लगवाते थे उस टाइम नहीं लगवाती थी, मीन्स मैं पिछले दिन की क्लास देखती थी। और परफेक्शन की क्लास भी ऐसी ही होती थी, किसी दिन सवा घंटे की क्लास होगी, किसी दिन डेढ़ घंटे की क्लास होगी, तो उस हिसाब से टाइम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता था। बट ये तीनों चीज़ें मैं मॉर्निंग के टाइम में कंप्लीट कर लेती थी। इन टॉपिक्स को कवर करने के बाद मैं थोड़ा टाइम का ब्रेक लेती थी, घर का थोड़ा बहुत काम करके, ब्रेकफास्ट वगैरह करके, जो भी थोड़ी बहुत चीज़ें होती थी, जब मैं फिर से दोपहर को स्टार्ट करती थी अराउंड इलेवन ओ क्लॉक इलेवन थर्टी में सबसे पहले मैं मॉक टेस्ट देती थी और मॉक टेस्ट का एनालिसिस करती थी। पूरे दिन में जिस हिसाब से मेरी to do list होती थी उसमें मुझे ये होता था कि अगर मैं लास्ट में मॉक टेस्ट दूं तो मुझे पूरा बोरिंग लगता था। मॉक टेस्ट तो मैं फिर भी दे लेती थी, पर मेरे लिए दिक्कत होती थी कि मैं एनालिसिस नहीं कर पाती थी, इसलिए मैंने मॉक टेस्ट का टाइम बिल्कुल मिड में रखा हुआ था। मॉक टेस्ट देने के बाद या तो मैं कभी कभी उसी टाइम एनालिसिस कर लेती थी या फिर मैं थोड़ा टाइम बाद एनालिसिस करती थी। मॉक टेस्ट देने के बाद मैं एडिटोरियल रीड करती थी, दो एडिटोरियल रीड करती थी। स्टार्टिंग में तो मैं एडिटोरियल वीडियो से देख के पढ़ती थी, बट उसके बाद मैंने खुद से पढ़ना स्टार्ट कर दिया। इसके साथ ही मैं सबसे पहले ये देखती थी कि विशाल सर कौन कौन से दो एडिटोरियल पढ़ाने वाले हैं, मैं उन दोनों एडिटोरियल को रीड कर लेती थी, क्योंकि मैंने भी द हिंदू का न्यूज़पेपर लगवाया था और सर भी द हिंदू में से ही एडिटोरियल को पढ़ाते थे। जब मैं दोनों एडिटोरियल रीड कर लेती थी तो मैं सर की फिर से एक बार वीडियो देख लेती थी, क्या जो पूरा एडिटोरियल मैंने पढ़ा है, जो मुझे समझ आया है, क्या वो वैसा एग्जैक्ट है भी है या फिर नहीं। सो मैं सर का एक बार लास्ट में जो सर कंक्लूजन बताते हैं मैं वो सुनती थी।
कि क्या जो मैंने पढ़ा है वो बिल्कुल सही पढ़ा है या फिर कहीं कोई भी गलती है तो मैं उस चीज़ पे वर्क करती थी। ऐसा मैंने स्टार्टिंग स्टार्टिंग में करा था, जिस टाइम मैंने वीडियो को देखना बंद करा था। एडिटोरियल को पढ़ने के बाद मैं क्वांट की मेन्स की क्लास लगवाती थी और इसके साथ ही एरर्स की क्लास लगवाती थी। Nimisha Bansal ma'am daily Unacademy पे फ्री क्लास लेते थे एरर्स की, सो मैं वो क्लास अटेंड करती थी। ये मेरी पूरी दोपहर की टू डू लिस्ट होती थी और जो जो मेरे टॉपिक कंप्लीट होते जाते थे मैं उन टॉपिक्स को इस तरीके से टिक लगाती रहती थी। दोपहर की टू डू लिस्ट पूरी कंप्लीट करने के बाद मैं एक ब्रेक लेती थी जिसमें मैं छोटी सी नैप लेती थी। इसके साथ ही डेली मैं चाहे सोऊं या फिर ना, बट मेरी एक चीज़ कंफर्म थी कि मैं डेली गुरुद्वारा जाती थी। पूरा दिन स्क्रीन पे पढ़ना, पूरे दिन एक ही चीज़ को बार बार स्क्रॉल करते रहो, पढ़ते रहो। अगर फ़ोन छोड़ोगे तो लैपटॉप के आगे बैठ के मॉक टेस्ट दोगे तो फिर बस यही काम होता था कि स्क्रीन के आगे ही बैठना, कभी फ़ोन कभी लैपटॉप। तो इसीलिए मैं थोड़ा टाइम खुद के लिए देती थी। पूरा दिन लगातार study करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। सो ये ब्रेक मेरा थोड़ा सा लंबा होता था। नैप लूँ चाहे नहीं लूँ ये ज़रूरी नहीं था, बट मैं गुरुद्वारा डेली ज़रूर जाती थी। इससे अराउंड एक किलोमीटर दूर था तो वहाँ पर जाना आना, वहाँ पर थोड़ा वक्त बिताना मुझे खुद को काफ़ी रिलैक्स फील होता था। तो मैं आप सबको भी यही बोलूँगी कि अगर हो सके तो चाहे आप कहीं बाहर ना जाओ, थोड़ा टाइम खुद को दो, वॉक वगैरह करो ताकि थोड़ा सा माइंड रिफ्रेश हो जाए। पूरा दिन फ़ोन लेके बैठे रहना, लैपटॉप पे पढ़ते रहना, फ़ोन पे पढ़ते रहना, दिमाग भी एक टाइम के लिए बिल्कुल बंद हो जाता है। सो मैं यही बोलूँगी खुद को भी टाइम दो, साथ में study भी करो, बट इतना भी नहीं कि आपको बिल्कुल खुद के लिए वक्त ही ना मिले। सो इसके बाद जब मैं शाम को पढ़ना स्टार्ट करती थी, उनका टाइम अराउंड सिक्स पी एम से स्टार्ट होता था। इसमें क्या था, जैसे मैंने अभी बताया कि मैं मॉक टेस्ट का या तो एनालिसिस साथ में कर लेती थी, बट मेरा ऐसा होता था कि मैं बहुत कम था कि पहले तो एक घंटे का मॉक टेस्ट दो या फिर मेंस का मॉक टेस्ट होगा तो दो घंटे का होगा, तो ऐसा होता था कि मैं सिर्फ मॉक टेस्ट ही देती थी, साथ में एनालिसिस करना मेरे लिए मुश्किल होता था। ठीक है, तो मैं शाम को सबसे पहले मॉक का एनालिसिस करती थी। और रही बात रीजनिंग की, इसमें ऐसा था कि मुझे यहाँ कहीं से भी पीडीएफ मिलती थी, मोस्टली मैं अंकुश लांबा सर की पीडीएफ से ही पढ़ती थी, तो मैं इस पे से सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस ही करती थी। मेंस की वीडियोस वगैरह बहुत कम देखती थी रीजनिंग की, क्योंकि रीजनिंग मेरा प्लस पॉइंट था, बाकी सब्जेक्ट ठीक ठीक थे। सो इसके साथ ही जो भी छोटी मोटी चीज़ें बच जाती थी, जैसे मैंने Current affairs का बताया कि मैं सिर्फ एक टाइम पे क्लास लगवाती थी सुबह, उसके बाद शाम को पीडीएफ रीड कर लेती थी और इसके अलावा मैं किसी और सोर्स से पीडीएफ नहीं रिवाइज करती थी। इसके बाद मैं मंथली या फिर वीकली ही पीडीएफ रिवाइज करती थी अदर सोर्स से, अफेयर क्लाउड से और स्टडी आईक्यू से। डेली मैं पीडीएफ रिवाइज नहीं करती थी, डेली मैं सिर्फ और सिर्फ अड्डा 247 की ही पीडीएफ रिवाइज करती थी। इसके बाद बात करें इंग्लिश की, सुबह मैं सबसे पहले परफेक्शन की क्लास लगवाती थी, उसके बाद मैं दोपहर में एडिटोरियल रीड करती थी और इसके साथ ही एरर की क्लास लगवा लेती थी। और शाम में जिस हिसाब से जितना भी टाइम बचा होता था तो उसमें मैं क्विज दे लेती थी। और बात करें क्वांट की, तो मैंने बताया कि दोपहर को मैं मेंस की क्लास लगवा लेती थी और इसके बाद शाम को सेम वही चीज़, मोस्टली मैं पीडीएफ से ही study करती थी। जो भी मेरी चीज़ें बच जाती थी, क्विज वगैरह देना या फिर पीडीएफ से पढ़ना, तो मैं शाम को पढ़ती थी। रीजनिंग की क्लासेस तो मैं बहुत कम लगवाती थी मेंस की, मैंने जितनी भी प्रैक्टिस करी मैं सिर्फ पीडीएफ से ही पढ़ के करती थी। अगर मैं वीडियोज़ भी देखूंगी ना तो वीडियो में मैं पूरी क्लास नहीं लगवाती थी, मैं सिर्फ क्वेश्चन देखती थी कि पूरी पजल क्या है, बस मैं उस पजल को सोल्व करती थी और लास्ट में आंसर मैच करती थी।
बहुत कम क्लासेस लगवाती थी। ऐसा नहीं था कि मैंने बिल्कुल भी रीजनिंग की क्लास नहीं लगवाई है, लगवाती थी पर बहुत कम लगवाती थी। अब ऐसा नहीं था जैसे मैं क्वांट है तो क्वांट की डेली मेंस की क्लास लगवाती थी, बट रीजनिंग की डेली मेंस की क्लास नहीं लगवाती थी। हुआ चार दिन में एक बार क्लास लगवा ली बस, वो भी तब क्लास देखती थी अगर मुझे कोई पजल समझ नहीं आ रही है या फिर मुझसे सॉल्व नहीं हो रही है, नहीं तो मोस्टली वीडियो को पॉज करके मैं पजल को सॉल्व करती थी, देन उसके बाद साथ में आंसर मैच कर लेती थी कि मेरा क्या आंसर है। सो ये थी मेरी टू डू लिस्ट। इस वीडियो में मैं यही बताना चाहती हूँ कि timetable बनाने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। फालतू में हर पाँचवें छठे दिन आप फिर से अपना timetable को चेंज करोगे, कभी ऐसे लिखना है कभी वैसे लिखना है, बस अपने टाइम को ही एडजस्ट करते रह जाओगे। सो timetable मत बनाओ, बस इस तरीके से टू डू लिस्ट बना लो। सुबह दोपहर शाम को आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं, कौन से सब्जेक्ट वीक है, आप उन्हें पहले पढ़ लो। और जिस सब्जेक्ट में आप अच्छे हो, जो सब्जेक्ट आपको ज़्यादा समझ आ रहे हैं, जिसमें आपका स्कोर अच्छा आ रहा है, आप उनको बाद में पढ़ लो। इसके साथ ही जब आप चेकलिस्ट बनाते हो इसका क्या फायदा होता है, जैसे जैसे टिक लगता जाता है तो खुद को लगता है कि हाँ मैंने आज पूरे दिन में study करी है कि मेरे ये टॉपिक कंप्लीट हो गए हैं, अब सिर्फ तीन टॉपिक बचे हैं या फिर दो टॉपिक बचे हैं। और मेरा कभी भी ऐसा नहीं होता था कि टू डू लिस्ट पूरी कंप्लीट करनी है, कोई बात नहीं, अगर एक दो टॉपिक छूट भी आते थे ना तो मैं उसको नेक्स्ट डे में कवर कर लेती थी। ऐसा नहीं था कि बिल्कुल प्रेशर फील करके मैं उन चीज़ों को आज ही खत्म करने की कोशिश करूँ। मुझे जितना समझ आता था मैं सिर्फ उतना ही पढ़ती थी। मान लो दस बजे मुझे ऐसा लगे कि इनफ है, मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा है, तो मैं बुक्स को बंद कर देती थी। ऐसा नहीं है कि बार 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 अब उन्हीं चीज़ों को पढ़ते जाओ, बस खत्म करने के बारे में सोचो कि मुझे खत्म करना है आज क्या ये टॉपिक, ऐसा नहीं करना है। ये सोचो जरूर कि हाँ मुझे टॉपिक खत्म करना है, बट तभी जब आपको समझ आए। अगर आपको समझ ही ना आए तो फिर इन चीज़ों का कोई फायदा नहीं है। सो प्लीज़ मैं यही बोलूँगी कि टू डू लिस्ट बनाओ, इस तरीके से चेकलिस्ट बना के रखो, आप खुद से डिवाइड कर लो, आपको पता होना चाहिए कि आपके कौन से सब्जेक्ट वीक है और कौन से स्ट्रॉन्ग है। इसके साथ ही मैं अलग से टू डू लिस्ट शेयर कर दूंगी बिगनर्स के लिए, जिन्होंने अभी स्टार्ट करा है, जो अभी प्री के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। इसके अलावा जो प्री और मेंस की इकट्ठी preparation कर रहे हैं, मीन्स जिनका प्री का 80 टू 90% सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, वो साथ में मेंस की preparation कर रहे हैं, या फिर जिनके प्री क्रैक हो रहे हैं, मीन्स जिनके बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, वो मेंस की preparation कर रहे हैं, तो मैं उनके लिए भी अलग से टू डू लिस्ट शेयर कर दूंगी। सो ये थी वीडियो। आई होप कि इससे आपको एक आइडिया मिल गया कि आपको किस तरीके से टू डू लिस्ट बनानी है। फिर भी अगर किसी का कोई भी डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर कर देना और साथ ही सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर देना। Thank you so much for watching this video.